दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Mujavdiya manish चैनल पर। और अगर आप सभी लाइव आ चुके हैं तो एक बार यस लिख देना, ठीक है। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहले क्वेश्चन आपका सामने लिखा हुआ है, चलिए आ गए सभी। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि जो लाल लेड होता है वो P B three O four, P B O, P B O two या P B two O three. जो लाल लेड होता है वो कौन सा होता है, बताएं बता। वेरी गुड, सभी को good evening, good evening, good evening. पहला क्वेश्चन है कि लाल लेड जो होता है वो होता है P B three O four. Very good, शाबाश। अगला क्वेश्चन, जो गेमेक्स है, गेमेक्स का ये केमिस्ट्री के क्वेश्चन है, ठीक है। गेमे गेमेक्सेन का नाम है बेंसिन हेक्साक्लोराइड, हेक्साक्लोराबेंसिन, एक दो तीन चार पाँच छः हेक्साक्लोरोसाइक्स या एक दो तीन चार पाँच छः हेक्साक्लोरोबेंजिन। गेमेक्सेन का जो नाम है वो क्या है? तो गेमेक्सेन का जो नाम होता है वो एक वन, गेमेक्से का नाम होता है one two three four five six hexachloro, hexachlorocyclohexyl, hexachlorocyclohexyl. Very good. तीसरा नंबर पर आ जाते हैं। तीसरा नंबर जो क्वेश्चन लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है निम्नलिखित में से आठ अनुपात आठ को ऑर्डिनेशन का जो उदाहरण है वो कौन सा है? आठ अनुपात आठ को ऑर्डिनेशन का जो उदाहरण है वो है C A F two, C S C L, Z N S या के सी एल। निम्नांकित में से आठ अनुपात आठ को ऑर्डिनेशन का जो उदाहरण है वो आप सभी को पता है क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही, सी एस सी एल। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है K four F E C N six में एफ ए की ऑक्सीकरण अवस्था होती है प्लस छः, प्लस टू, प्लस चार या प्लस तीन। K four F E C N six में एफ ए की ऑक्सीकरण अवस्था हो जाएगी वो हो जाएगी प्लस दो। क्या हो जाएगी? प्लस दो। वेरी गुड। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन, फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन, अम्लीय हाइड्रोजन जो उपस्थित होता है वो किस में होता है? अम्लीय हाइड्रोजन जो उपस्थित होता है वो एथाइन में होता है, इथेन में होता है, इथीन में होता है या बेंजीन में होता है? बताएं अम्लीय हाइड्रोजन किस में उपस्थित होता है?
वेरी गुड, अम्लीय हाइड्रोजन जो उपस्थित होता है वो एथाइन में होता है। किसमें होता है? एथाइन में कौन सा होता है आपका? अम्लीय हाइड्रोजन। लोहे के प्रगलन में वात्या भट्टी में 400 डिग्री सेल्सियस से 600 डिग्री सेल्सियस पर जो अभिक्रिया होती है वो कौन सी होती है बताएं। लोहे के प्रगलन में वात्या भट्टी में 400 डिग्री सेल्सियस से 600 डिग्री सेल्सियस पर कौन सी अभिक्रिया होती है? F E two plus S I two F E S I O three, C A O plus S I O two is equal to C A S I O three, F E S plus O two is equal to F E plus S O two, या F E two O three plus three C O is equal to two F E plus three C O two. लोहे के प्रगलन में वात्या भट्टी में 40 डिग्री सेल्सियस माइनस छः सौ डिग्री सेल्सियस पर जो अभिक्रिया होती है ना, वेरी गुड, शाबाश, बिल्कुल सही जवाब आप सभी का, वो होती है F E two O three, F E two O three वाली होती है plus three C O is equal to two F E plus three C T O D वाला। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से निम्नांकित में से कौन सा प्रतिकारक एथिलीन एवं एसिटिलीन के बीच विभेद करने के लिए प्रयुक्त है? निम्नांकित में से कौन सा प्रतिकारक एथिलीन एवं एसिटिलीन के बीच के जो विभेद के लिए हैं जो प्रयुक्त हैं वो ब्रोमीन जल, क्षारीय सांद्रण या अमोनिया क्यूप्रस क्लोराइड। बताएं। आठवें नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि निम्नांकित में से कौन सा प्रतिकारक एथिलीन एवं एसिटिलीन के बीच विभेद करने के लिए प्रयुक्त होता है, तो वो होता है अमोनिया क्यूप्रस क्लोराइड। कौन सा होता है? Ammonia cuprous chloride. Very good, शाबाश। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये सर ये Pnst का ओल्ड पेपर ही है आज, जिसमें मैं आपको केमिस्ट्री के क्वेश्चन करा रहा हूँ, फिर आपके बायोलॉजी के कर लेंगे। आणविक भार योग होता है, आणविक भार योग होता है प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन का, सिर्फ प्रोटॉन का, केवल इलेक्ट्रॉन का, या प्रोटॉन प्लस इलेक्ट्रॉन का। बताएं आणविक भार योग होता है किसका योग होता है? बताएं आणविक भार योग होता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का, सिर्फ प्रोटॉन का, केवल इलेक्ट्रॉन का, या प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों का। तो वेरी गुड आंसर, आणविक भार जो होता है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का योग होता है। वेरी वेरी गुड। दसवें नंबर का।
चलो यही यही इन्हीं में से आंसर देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रति मार्कोनिकॉफ संकलन निम्न में से किसमें नहीं पाया जाता? क्या पूछा हुआ है? प्रति मार्कोनिकॉफ संकलन निम्न में से किसमें नहीं पाया जाता है? प्रोटीन में, ब्यूटीन में, ब्यूटीन वन, ब्यूटीन टू या पेंटीन। ठीक है, बताएँ। और जो भी भाई बहन पहली बार देख रहे हैं, वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे साथ अगर जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल जुड़ सकते हैं। Nine seven five three seven four double nine eight six से। प्रति मार्कोनिकॉफ संकलन जो किसमें नहीं पाया जाता है तो ब्यूटीन टू में नहीं पाया जाता, ब्यूटीन टू में नहीं पाया जाता। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से एक मिनट है ना, देख लेते हैं ना, निम्नलिखित युग्मों से कौन सा, अच्छा इनमें आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। बोहर समस्थानिक, Rutherford proton, James Chadwick neutron या बोहर या जे जे टॉमसन इलेक्ट्रॉन। तो देखो बिल्कुल सही है, जे जे टॉमसन ने इलेक्ट्रॉन बिल्कुल सही है, ये तो जेम्स चैडविक न्यूट्रॉन बिल्कुल सही है, रदरफोर्ड प्रोटॉन बिल्कुल सही है, लेकिन बोहर समस्थानिक ये बिल्कुल आपका गलत हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कैसीटेराइट अयस्क हैं टीन, जिंक, लेड या तांबे का, बताएँ। कैसीटेराइट जो अयस्क है वो किसका है? कैसीटेराइट अयस्क है वो किसका है बताएँ। वेरी गुड, कैसीटेराइट जो अयस्क है वो है आपके टीन का। टीन का अयस्क क्या है आपका? के सी टेराइट। वेरी गुड। अगला अगला क्वेश्चन है किसी भी स्वत प्रक्रिया के लिए, एक मिनट में देख लेता हूँ, मुख्य ऊर्जा कौन सी है? किसी भी स्वत प्रक्रिया के लिए जो मुख्य ऊर्जा है वो ऋणात्मक होती है, धनात्मक होती हैं, शून्य होती हैं या अनंत होती हैं, बताएं। बिल्कुल सही, वो होती है आपकी ऋणात्मक। किसी भी स्वत प्रक्रिया के लिए जो मुक्त ऊर्जा होती है वो ऋणात्मक होती है। अगला चौदहवें नंबर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, किसी जलीय विलयन की पीएच सात से कम है, किस जलीय विलयन का पीएच मान सात से कम है, बताएँ।
किसका सात से कम है? F A C L three का, एन ए सी एन का, के एन ओ थ्री का या एन ए ओ एच का? किस जलीय विलयन का पीएच मान सात से कम हो जाएगा? वेरी गुड, शाबाश। K N O three, K N O three का पीएच मान सात से कम हो जाएगा। अगला पंद्रहवें नंबर का, किसमें बंद कोण न्यूनतम है? आज यहाँ पर मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री के ही क्वेश्चन कराऊंगा आपको। किसमें बंद कोण न्यूनतम है? H two S, N H three, C H four या एच टू ओ। किसमें बंद कोण न्यूनतम है? बता। वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड, बिल्कुल सही आंसर है एच टू एस। इसमें बंद कोण होते हैं वो न्यूनतम होते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी, एक मिनट, अक्रिय गैस के नाम से जानी जाती है? इनमें से आपको बताना है कौन सी गैस अक्रिय गैस के नाम से जानी जाती है। सी एल, एफ, ओ टू या एक्स ई। कौन सी गैस अक्रिय गैस के नाम से जानी जाती है? Very good, X E, X E gas अक्रिय गैस के नाम से जानी जाती है। कौन सी? अक्रिय गैस के नाम से। अगला क्वेश्चन, रेडियोधर्मी क्षय क्रिया की अभिक्रिया जो कोटि होती है वो होती है एक, ये तो देख लिया आपने। अगला क्वेश्चन है डाइक्लोरोबिस मतलब यूरिया कॉपर थर्ड का जो सूत्र है वो क्या हो जाएगा? यूरिया कॉपर थर्ड का सूत्र क्या हो जाएगा बताएं। सी यू ओ बताएं, यूरिया कॉपर का सूत्र कौन सा आ जाएगा? ये लो, वेरी गुड, यूरिया कॉपर का जो सूत्र हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। वेरी गुड। उन्नीसवें नंबर का क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि हाइड्रोजन बम निम्न में से किसका उदाहरण है? नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, रासायनिक अभिक्रिया या इनमें से कोई नहीं। हाइड्रोजन बम निम्न में से किसका उदाहरण है बताएं। और अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल जुड़ सकते हैं। तो हाइड्रोजन बम जो उदाहरण है वो है आपका नाभिकीय संलयन का उदाहरण है आपका हाइड्रोजन बम। अगला क्वेश्चन पूछा हुआ है, बीसवें नंबर का, निम्न में से सबसे छोटा धन, धनायन कौन सा है? निम्न में से सबसे छोटा जो धनायन है वो कौन सा है? A L three plus, M G two plus, N A plus या सी ए टू प्लस, बताएं। सबसे छोटा धनायन जो होता है वो ए एल थ्री होता है, A L three. Very good. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है ई बराबर R T N F K A Q, यह समीकरण क्या कहलाता है? नर्न्स्ट समीकरण कहते हो उसको, गिब्स का समीकरण कहते हो, गिब्स हेल्महोल्ट्ज समीकरण कहते हो या वांडर वाल समीकरण कहते हो। ये कौन सी समीकरण है बताएं, इसको आप कौन सी समीकरण कहते हो? वेरी वेरी गुड, इसे हम कहते हैं नस्टर्ड समीकरण। कौन से समीकरण? नस्टर्ड समीकरण। ये क्वेश्चन अभी Pnst 2021 में भी आया था नाइलॉन छाछठ का, और ये अभी वाला क्वेश्चन भी आ गया 2019 में। नाइलॉन छाछठ एकलक हैं स्टाइरिन, आइसोप्रीन, सी एच टू या वन सिक्स डाई एमिनो हेक्सल तथा वन सिक्स हेक्सले डाइओइक अम्ल। बताएं नाइलॉन छाछठ क्या है, बताएं। वेरी गुड, नाइलॉन छाछठ है आपका एक बटा एक, नाइलॉन छाछठ होता है एक छः डाई एमिनो हेक्सेन तथा एक छः हेक्सेन डाई को अम्ल, ऑप्शन नंबर डी वाला। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एक तो नाइलॉन छाछठ और एक ये प्रोटीन, इनमें से दो में से एक क्वेश्चन आपका जरूर एग्जामिनर पूछेगा। प्रोटीन का एक उदाहरण है, प्रोटीन उदाहरण है एक बताएं किसका? केफेलिन का, लेसेथिन का, इंसुलिन का या इनमें से कोई नहीं। प्रोटीन जो उदाहरण है आपका किसका है? वेरी वेरी गुड, इंसुलिन का। इंसुलिन का जो एक उदाहरण है वो है आपका एक प्रोटीन। क्या है? प्रोटीन। वेरी गुड। सत्ताईसवें नंबर का क्वेश्चन, जीवित कोशिकाओं में क्या, जीवित कोशिकाओं में सबसे महत्वपूर्ण ऊर्जा संवाहक कौन सा है? जीवित कोशिकाओं में कौन सा है? A D P, T T P, A T P या इनमें से कोई नहीं। आप सभी को ए टी पी का फुल फॉर्म भी बताना है कमेंट करके, टी टी पी का फुल फॉर्म भी बताना है और ए डी पी का फुल फॉर्म भी बताना है। इन तीनों का आपको फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। जीवित कोशिकाओं में सबसे महत्वपूर्ण ऊर्जा संवाहक जो होता है वो होता है ए टी पी। ए टी पी का क्वेश्चन कहीं ना कहीं एक बार तो आपके एग्जामिनर जरूर पूछेगा।
अगला क्वेश्चन पूछा हुआ है कि प्लेटिनम इलेक्ट्रोड द्वारा, किसके द्वारा? प्लेटिनम इलेक्ट्रोड के द्वारा तनु H two S O four का विद्युत अपघटन करने से कैथोड पर प्राप्त होता है S O two, O two, H two या N H three. Platinum electrode द्वारा तनु H two S O four का विद्युत अपघटन करने से कैथोड पर जो प्राप्त होता है वो क्या प्राप्त होता है? वेरी वेरी गुड, बताएं A option, B option, C option या डी ऑप्शन। तो वो जो प्राप्त होता है वो प्राप्त होता है आपका एच टू। अगला क्वेश्चन तीसवें नंबर का, काला सल्फाइड। काला सल्फाइड जब ओजोन के साथ क्रिया करता है तो सफ़ेद हो जाता है। काला सल्फाइड जब ओजोन के साथ क्रिया करता है तो सफ़ेद हो जाता है। तो सफ़ेद यौगिक कौन सा है? B A S O four, P B S O four, Z N S O four, C A S O four. बताएं। एक काला सल्फाइड जब ओजोन के साथ क्रिया करता है तो सफ़ेद हो जाता है। तो जो सफ़ेद यौगिक हैं वो है आपका P B S O four. क्या है? P B S O four. बढ़ते हैं, ये मैंने आपको केमिस्ट्री के क्वेश्चन करा दिए, बॉटनी से पहले मैं आपको फिजिक्स के करा दिया। ये देख लो आपके सामने 19 जून 2016 का Pnst का पेपर है, ठीक है, Pnst का 2016 का पेपर है। चलिए ये लीजिए, फिजिक्स का क्वेश्चन आया हुआ है कि विद्युत क्षेत्र में रखा एक इलेक्ट्रॉन अपने भार के बराबर बल अनुभव करता है तो विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता होगी वो क्या होगी, बताएं। ये चार ऑप्शन आपके सामने, बताएं। वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड, वेरी गुड। ये किसी के ए, किसी के बी, किसी के सी, तो वो हो जाएगी एम जी तो सब में आएगा, एम जी बटा ई हो जाएगी बी वाला। कि विद्युत क्षेत्र में रखा इलेक्ट्रॉन अपने भार के बराबर बल का अनुभव करता है तो जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी वो एम जी बटा ई हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी गतिशील पिंड का वेग दो गुना कर दिया जाए तो किसका मान दो गुना हो जाएगा? यदि किसी गतिशील पिंड का वेग दो गुना कर दिया जाए तो किसका मान दो गुना हो जाएगा? त्वरण का, संवेग का, गति ऊर्जा का या भार का? बताएं। किसी, यदि किसी गतिशील पिंड का वेग दो गुना कर दिया जाए तो वेरी गुड, तो संवेग का मान दो गुना हो जाएगा। किसका? संवेग का मान दो गुना हो जाएगा। चलिए बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
समान त्रिज्या और आवेश की आठ बूंदें मिलाकर एक बड़ी बूंद बनाती हैं तो नई बूंद का विभव जो होगा वो क्या दो गुना हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा, आठ गुना हो जाएगा कि कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। समान त्रिज्या और आवेश की आठ बूंदें मिलाकर एक बड़ी बूंद में बनाती हैं तो जो नई बूंद का जो विभव होगा वो कितना गुना होगा बताएँ। वेरी गुड, शाबाश, वो हो जाएगा आपका चार गुना हो जाएगा। कितना? चार गुना हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछा हुआ है, समविभव पृष्ठ और बल रेखाओं के बीच का जो कोण होता है वो जीरो डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है, 90 डिग्री होता है या 45 डिग्री होता है, बताएँ। जो आई जो खास खास है वही क्वेश्चन करा रहा हूँ। समविष्ट पृष्ठ और बल रेखाओं के बीच का कोण बताएँ। वेरी गुड, शाबाश, वो हो जाएगा आपका 90 डिग्री। कितना हो जाएगा? 90 डिग्री हो जाएगा। समविभव पृष्ठ और बल रेखाओं के बीच का जो कोण हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 90 डिग्री हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पी प्रकार के, एक मिनट, पी प्रकार के अर्धचालकों में धारा का प्रवाह जो होता है इलेक्ट्रॉनों के द्वारा होता है, होल के द्वारा होता है, इन दोनों के द्वारा होता है, होल या इलेक्ट्रॉन किसी के भी द्वारा या इनमें से कोई नहीं। पी प्रकार के अर्धचालकों में धारा का प्रवाह जो होता है वो कैसा होता है बता। वेरी गुड, शाबाश। पी प्रकार के अर्धचालकों में धारा का प्रभाव आप बता रहे हो ये, पर ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, वो होएगा आपका होल के द्वारा, बी वाला होल के द्वारा, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अधिकतम क्षैतिज परास पाने के लिए प्रेक्षण कोण का मान बराबर होगा। अधिकतम क्षैतिज परास पाने के लिए प्रेक्षण कोण का जो मान होगा, जो का मान जो बराबर होगा वो 30, 60, 45 या 90 बताएं। जो भी पहली बार देख रहे हैं, वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। बिल्कुल सही हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका 45 डिग्री। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फ्रानहोफर रेखाएं, फ्रानहोफर रेखाएं किसका उदाहरण है? फ्रानहोफर रेखाएं किसका उदाहरण है? सतत स्पेक्ट्रम का, बैंड स्पेक्ट्रम का, उत्सर्जन स्पेक्ट्रम का या अवशोषित स्पेक्ट्रम का। फ्रानहोफर रेखाएं किसका उदाहरण है बताएं।
Very good, A B C. Fraunhofer रेखाएं हैं ना, वो रेखाएं हैं आपकी अवशोषित स्पेक्ट्रम का उदाहरण है। किसका? अवशोषित स्पेक्ट्रम का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है विद्युत चुंबकीय प्रेरण में प्रेरित, कौन सा? विद्युत चुंबकीय प्रेरण में प्रेरित वी व बल मतलब ई एम एफ निम्न में से स्वतंत्र होता है। फ्लक्स में परिवर्तन, समय, फेरों की संख्या या कुंडली की प्रतिरोधकता। ई एम एफ विद्युत चुंबकीय प्रेरण में प्रेरित से स्वतंत्र होता है, वो होता है, बिल्कुल सही जवाब है। ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं। कुंडली की प्रतिरोधकता, किसमें? कुंडली की प्रतिरोधकता, बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन तो आप लिख कर ले लो, 110% आपके एग्जाम में पूछेगा कि जड़त्व आघूर्ण का विमीय सूत्र क्या हो जाएगा। जड़त्व आघूर्ण का विमीय सूत्र, ये तो आप सभी के आंसर आना चाहिए। जड़त्व आघूर्ण का विमीय सूत्र क्या हो जाएगा? M L T minus two, M L two T, M L two T या M zero L two T, बताएं। वेरी वेरी गुड, ये तो मुझे जड़त्व आघूर्ण का विमीय सूत्र सभी के आंसर आना चाहिए। बिल्कुल सही, एम एल टू सी, सी वाला। और अगला और लास्ट क्वेश्चन इसका, उसके बाद हम और देख लेंगे बॉटनी के भी क्वेश्चन। दृढ़ता गुणांक का सूत्र, दृढ़ता गुणांक का सूत्र क्या हो जाएगा बताएं। दृढ़ता गुणांक का सूत्र क्या हो जाएगा? वेरी गुड, एन बराबर एफ, एन बराबर एफ, एन बराबर एफ नहीं, एन बराबर एफ, एन बराबर एफ ए थीटा डी वाला हो जाएगा। अब मैंने आपको फिजिक्स करा दी प्लस केमिस्ट्री करा दी, अब हम करेंगे बोटनी, ठीक है। बोटनी के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि जीवा <coughs> सॉरी जीवाणुओं को किस समूह को रश्मि कवक कहा जाता है? जीवाणुओं के किस समूह को आप रश्मि कवक कहते हो? माइकोबैक्टीरिया, माइक्रोप्लाज्मा, एक्टिनोमाइसिटीज या मिक्सोबैक्टीरिया। जीवाणुओं के किस समूह को रश्मि कवक कहते हो? और आप सभी बाद में बताना आपके कितने सही हुए हैं। वेरी वेरी गुड, एक्टिनोमाइसिटिन जीवाणुओं के किस समूह को, तो एक्टिनोमाइसिटिन समूह को हम क्या कहते हैं? रश्मि कवक।
अगला क्वेश्चन, पादप कोशिका भित्ति में पाया जाने वाला जो सेल्यूलोज होता है वो किसका बना होता है? पादप कोशिका भित्ति में पाया जाने वाला सेल्यूलोज है वो किसका बनाता है? ग्लूकोज ए, बी, गैलेक्टोज या फ्रैक्टोज? बताएं। वेरी गुड। पादप कोशिका भित्ति में पाया जाने वाला जो सेल्यूलोज होता है वो ग्लूकोज बी का बना होता है। वेरी गुड, बी वाला। अगला क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से मोनोकार्पिक पौधा कौन सा है? मोनोकार्पिक पौधा बताना आपको, मोनोकार्पिक पौधा कौन सा है? अंगूर, केला, आम या अनार। मोनोकार्पिक पौधा कौन सा है? तो केला है, ये आपका एक मोनोकार्पिक पौधा है। इसके अलावा किसी को दो सौ रुपये वाला अगर पीडीएफ लेना है तो वो अभी बीस तारीख से पहले पहले ले लेना, जिसमें आपको एनसीईआरटी की ग्यारहवीं बारहवीं की फिजिक्स मिलेगी, केमिस्ट्री मिलेगी और बायोलॉजी मिलेगी, ये बुक मिलेगी, ये सारा पीडीएफ मिलेगा व्हाट्सएप पर। उसके बाद 2007 से 2019 तक के PNST के ओल्ड पेपर मिलेंगे। उसके बाद 1500 क्वेश्चन एक मिलेंगे। उसके बाद 1500 क्वेश्चन में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी और इंग्लिश ये सारे रहेंगे। 500 क्वेश्चन एक मिलेंगे। अरिहंत की बुक के बायोलॉजी और जूलॉजी के क्वेश्चन भी मिलेंगे। इसके लिए आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम इसी नंबर पर करके किसी से भी, अगर आपके पास नहीं हो तो आप किसी से भी पेमेंट करवा सकते हो दो सौ रुपये का। उसके बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट आता है, है ना, इस नंबर पर स्क्रीनशॉट भेजना है। उसके बाद आपको ये सारी व्हाट्सएप पर पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, ठीक है। तो ये सब आपको दो सौ रुपये मिलेगा ये बीस तारीख तक। उस ये पचास परसेंट ऑफ चल रहा है इसलिए आपको दो सौ में मिलेगा, नहीं तो ये आपकी चार सौ रुपये की पीडीएफ है सारी। तो जिनको लेना है अभी बीस तारीख से ले लेना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अगला क्वेश्चन बढ़ जाते हैं अपने। और वीडियो थोड़ा सा शेयर करा करो, लाइक करा करो, सब्सक्राइब करा करो, ठीक है। आपकी कल के दिन या एक दिन और रहे, एक दिन और लगेगा, कल के दिन आपकी सुबह छः बजे क्लास, साढ़े छः बजे क्लास होगी कल के दिन के लिए, ठीक है। साढ़े छः से आठ रहेगी, फिर नौ से दस रहेगी। चलिए अगला क्वेश्चन और होगा, मैं आपको ग्रुप में बता दूं। और जिनको ग्रुप में ऐड होना है, बिल्कुल ये फ्री ग्रुप है, इसमें मैसेज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा हुआ है कि ग्लूकोज के एक अणु के संश्लेषण के लिए एटीपी के कितने अणु की आवश्यकता होती है? ग्लूकोज के एक अणु के संश्लेषण के लिए एटीपी के कितने अणु की आवश्यकता होती है? सी थ्री चक्र में नौ एटीपी और सी फोर में बीस, सी थ्री में अट्ठारह, सी फोर में तीस, सी थ्री में बाईस, सी फोर में पैंतीस, सी थ्री में चौबीस या सी फोर में छत्तीस। बता।
ग्लूकोज का जो एक अणु होता है उसमें संश्लेषण के लिए कितने एटीपी के अणुओं की आवश्यकता होती है? बताएं। वेरी गुड, ए गलत आंसर है, बी आंसर आएगा। सी थ्री चक्र में कितने होते हैं? अट्ठारह, और सी फोर चक्र में होते हैं तीस। एटीपी का फुल फॉर्म तो आप सभी को पता है, ठीक है, तो बी वाला आ जाएगा। सी थ्री में अट्ठारह और सी फोर में तीस। फर्म में जो जाइलम होता है, फर्म में जाइलम होता है एक जार्क होता है, मिसार्क होता है, एंडार्क होता है या पोलीओर्क होता है। कितने नंबर का? पांचवें नंबर का बायोलॉजी का क्वेश्चन। फर्म में जाइलम जो होता है वो कैसा होता है बता। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब है। फर्म में <clears throat> फर्म में जो जाइलम होता है ना वो होता है आपका मीसोर। अगला क्वेश्चन, वह वर्णक, वह वर्णक जो लाल और दूरस्थ लाल प्रकाश अवशोषित करता है वो क्या कहलाता है? वह वर्णक जो लाल और दूरस्थ लाल प्रकाश अवशोषित करता है वो फाइटोक्रोम कहलाता है, केरोटीन कहलाता है, साइटोक्रोम कहलाता है, जेंथोफिल कहलाता है। बताएं बताएं वह वर्णक जो लाल और दूरस्थ लाल प्रकाश अवशोषित करता है वो क्या कहलाता है? तो वो जो कहलाता है आपका फाइटोक्रोम कहलाता है। अगला क्वेश्चन, ऐसी अवस्था जिसमें ऐसी अवस्था जिसमें फिलामेंट और परागकोश अपनी पूरी लंबाई तक जुड़े होते हैं उन्हें आप सिंड्रेस कहते हो, गायनेनड्रेस कहते हो, प्रोटेनड्रस कहते हो, सिनेजेनिसियस कहते हो। बताएं ऐसे ऐसी अवस्था जिसमें फिलामेंट मतलब जनतंतु और एंथर परागकोश अपनी पूरी लंबाई तक जुड़े होते हैं उन्हें आप क्या कहते हो? बिल्कुल सही, उसे हम कहते हैं सिनेन ड्रेस कहते हैं। क्या कहते हैं? सिनेन ड्रेस कहते हैं। अगला क्वेश्चन, विषमवर्तिकाग्र किसके द्वारा प्रदर्शित होता है? वर्तिकाग्र किसके द्वारा प्रदर्शित होता है? प्रिमुला के द्वारा, मिराबिलिस के द्वारा, हेलिएंथस के द्वारा या चाइना रोज के द्वारा?
विषम वर्तिकाग्र हिस्टोस्टाइली किसके द्वारा प्रदर्शित होता है? पता। वेरी गुड, प्रीमुला के द्वारा। किसके? प्रमीला के द्वारा, याद रख लेना, किसके द्वारा? प्रमीला के द्वारा होता है। ठीक है, नौवें नंबर का क्वेश्चन, सेमेट्रोट्राफिक्स हार्मोन कौन सा? सेमेट्रोट्राफिक हार्मोन्स तथा थायरोट्रॉपिन हार्मोन्स, सेमेट्रोट्राफी हार्मोन्स तथा थायरोट्राफिन हार्मोन्स जो स्रावित होता है वो लाइसोसोम के द्वारा होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा होता है, गाल्जी बॉडी के द्वारा होता है, या इनमें से कोई नहीं। सेमेटोट्राफिक्स हार्मोन्स तथा थायरोट्राफिक्स हार्मोन का जो स्राव होता है वो किसके द्वारा होता है? बताएं। वेरी गुड, वो होता है गोल्जी बॉडी के द्वारा नियंत्रित होता है। और आज का लास्ट क्वेश्चन करेंगे, साठ क्वेश्चन कर दिए हैं मैंने आपके लिए, ठीक है। निम्न में से कौन सी प्रक्रिया लोह के अभाव से सीधी प्रभावित होती है? ऐसी कौन सी प्रक्रिया है जो लोह के प्रभाव से सीधी प्रभावित होती है? ग्लाइकोलिसिस, केल्विन चक्र, कोशिका का डीपीटी या ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलीकरण। बताएं। आज मैंने पचास से ज़्यादा ही क्वेश्चन कराए आपको। वेरी वेरी गुड। कौन सी प्रक्रिया लोह के अभाव से सीधी प्रभावित होती है? तो वो होती है ऑक्सीडेटिव फास्फोरिकरण। चलिए, ये मैंने आज आपको 50 प्लस क्वेश्चन करा दिए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आपको लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, और अगर हमारे फ्री ग्रुप में ऐड होना है तो ये दिए हुए नंबर पर मैसेज कर देना है, nine seven five three seven four double nine eight six पर। किस नंबर पर? मैं एक बार और लिख देता हूँ, एक मिनट है ना, और वीडियो थोड़ा शेयर कर। अब मिलेंगे अपन कब? अब जो आपकी क्लास होगी, अब आपकी जो क्लास होगी, एक मिनट है ना, थोड़ा सा दिक्कत आ रही है। अब आपकी जो क्लास होगी वो आपकी क्लास होगी कल सुबह साढ़े छः बजे भी हो सकती हैं। तो जो भी जुड़ना चाहता है बिल्कुल जुड़ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें कि आपके कितने नंबर आए। वीडियो देखने के लिए आप सभी प्यारे भाइयों बहनों का बहुत बहुत धन्यवाद।